अगर आप इन सब्सक्राइब जोड़ोगे ना तो टोटल आप 110 कुश्यन करके आ रहे हों अब आप दो चीज़ों पर ध्यान दो जो मैंने आपको बता है सेक्शनल कटॉफ भर सब्जेक्ट में आपको 14 कुश्यन करने थी मतलब सेक्शनल कटॉफ आपका क्लियर ओबरॉल कट क्लियर और आपको बताने वाला हूँ कि जो आपका एक्जाम है यहां पर आपके पेपर का पूछने का तरीफ़ आपको पूछने का को सबसे पहले तो आप यहां पर सबसे वहले मैं बताने वाला हुए वह को बता होगा कि 400HAHA करो होगा हर सेक्शन में आपके 40 कुश्यन होने वाले हैं 4 आपके एक साथ कुश्यन को साल होगे चार सेक्शन मतलब आपका मैं महादे hearing and और आपका हिंदी और यह पूरा आपका कौन-कौन सा मूल विदी का आपका Constitution का और आपका जीके के अंदरा सारी चीज़े आ जाएगे आपकी करन्ट अफेर्स भी आ जाएगा यूपी जीके भी आ अब यहां पर आपके दो काम करेंगे सबसे पहला सेक्ष्णल कट आपको 35% कंपल सरी है 35% मतलब अगर आपके एक सेक्ष्ण में 40 कुश्ण रहेंगे तो 40 का 35% मतलब हर सेक्ष्ण में आपको 14 कुश्ण सहीं सहीं करके आना पड़ेगा टोटल चार सेक्ष्ण में आपको 56 कुश्ण तो ठीक करके आना ही पड़ेगा ठीक है इन सब से काम नहीं चलेगा आप अगर ओवर ओल देखोगे तो अब यह सब तो ठीक है अब यह आप 35% का क्राइटेरिया कैसे पार करोगे 50% का क्राइटेरिया कैसे पार करोगे तो इन चीज़ों पर हम लोग सबसे पहले जो आपके एक्जाम के चार स्थम्भ हैं जो आपका मैस रीजनिंग हिंदी और आपका जीक है इन पर हम लोग डिटेल में डिसकस करने वाले सबसे पहले भीया मैं आपको बताने वाला हूं मैं अगर मैं मैं की बात करूं तो यहां पर आपको भी बताएं कि चालेस कोश्यन आएंगे एक कोश्यन आपको ठीक करने सब ठीक है लेकिन अगर आप लोग काफी टाइम से जैसे जब से फोर्म आया तब से आप लोग अपने तयारी में कंटीनिव बीच में भली आपका लोगडाउन लगा हूं अब आपको जरूवत है एक सही रणनीती की सही आपकी स्टेटीजी क्या रखनी क्या हुआ अगर यह आपने अभी तक प्रैक्टिस है अगर नहीं लगा रहे हूं तो आप आप लोग उनको कंतीनिव करहूं सेक्स न आपड़ो पुशन लगाओ और अगर आप लोग तैयारी करने वाले हो अभी तैयारी शुरू करने वाने उत्लीं की आप देखोगे तो 25 टॉपिक आप तो मिल जाएंगे तो एक दिन में एक टॉपिक करो और लास्ट के 25 दिनों में आप अपनी प्रैक्टिस करो ठीक है रुफ्रेंस के तौर पर आप कोई भी किताब को उठा सकते हैं जो भी आपके पास हो अवेलिबल हो अच्छे से जिसमें आपके UPSI के मैंट्स के हर टॉपिक को क्लियर किया गया हूं अभी यहां पर आक्यवल आप सिलिवस कंप्लीट करो फिर डेली मौक टेस्ट आपका इन सबसे आप अपने प्रैक्टिस कर सकते हो अगला है आपका रीजनिंग में कोई आपको अलग से स्टैटिकी को आपको ठीक लगे जिसमें आप कमफर्टेबल हो अब चालिस चालिस कुश्चन के प्रैक्टिस सेट अभी से सेक्स्टनल रिजनिंग के लगाना चालू कर दो हां यहां की रीजनिंग में थोड़ा सा आपका अंतर रहेगा अंतर क्या रहेगा कि यहां पर बहुत सारी चीज में कौन कुम सी चीजे अलग हैं जो आपको एक्स्टा डेवल पर पढ़नी पढ़ेंगी इसकी बाद जो आपका अगला रहेगा हिंदी ठीक है अब हिंदी को अगर आप दो पार्टों में डिवाइड करो तो हिंदी के आप दो पार्ट बनाना पहला आपका रहेगा ब्याक करना होगी तो पचास परसेंट का आपका साहित मतला 20 कुशन 20 कुशन का आपका कॉंबो चलता है यहां पर तो सबसे पहले ब्याकरण में कौन कौन सी चीजे आपसे नहीं बन रही है उनको अभी से आप लोग अच्छे से देख लो और आप अपनी प्रेक्टिस को लेकक का नाम साहित का नाम ठीक है लेक लेकक कहां से लेककिंगा की बोली क्या किस भासा में अपना ग्रंत लिका यह सारी चीजें पड़ेंगी समझने की चीजें हो होगी पंक्ति कोई भी हो सकती उसके मन की हो सकती है इसके बाद जो आपका आता है जिससे हर पोई डर रहा है आज की प्लिट में कि आपका मूल विदी हो गया दूसरा आपका कॉंस्टिटीशन हो गया अब तीसरा आपका जी के अब देखो मूल विदी में आप सबसे पहले प्रीवेस एर पेपर उठाके देखो कितने कोशन बनते हैं चालीस में से सब्सक्राइब चलों आपके साथ से आठ कुशन है दस कुशन मूल विदी से आ रहे हैं तो आप उन मूल विदी का पैटन देखो कि मेला सरच्चन अधिनियम से आ रहा है आई पीसी से आ रहा है ठीक है पर्यावरण से कॉश्चन बना और किस पैटन की कुशन मनते हैं अब उन पर थोड़ा फोकस रहूं अब बात आती कॉंस्टिटूशन अगर कॉंस्टिटूशन का देखोगे समयधान का देखोगे तो भाई सब जब से हम लोगन तैयारी शुरू करते तो समयधान तो पढ़ते हैं ऐसा कोई भी बच्चा नहीं है जो समयधान को न मुझ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है यह तो हम लोग अपसे तयारी के तब से पढ़ गए अब बात करते हम लोग जीके की अगर जीके को आप देखोगे जीके का अपने आपने पार्ट बहुत बास्ट है क्योंकि यहां पर आपका साइंस भी आएगा ठीक है इन्वार्में क्योंकि चार से पांच कुष्यन आपको 110 परसन देखने को मिलेंगे ठीक है यूपी जीके के कुष्यन अभी से देखना चालू कर दोगे चार से पांच कुष्यन आपको वहां से देखने को मिलेंगे इसके बाद अगर आपको टाइम मिलता है तो आप हिस्ट्री और हिस्ट सक नमबर ला सकते हो 25 नमबर जीयस में लाना अपने आपने बहुत बड़ी बाद ठीक है यह तो मैंने आपको आपके चार इस्थम्मों के बारे में बता दिया कि जो आपके एक्जाम में यहां से पूछे जाएंगे अब सबसे पहले आपको किस सब्जेक्ट में कितने नमबर लाना है और आपका सेफ इस्पूर कितना हो सकता है मैंना टॉपर की बात कर रहा हूं मैं सेफ इस्पूर मतलब बिटा इतने नमबर में आपको एक पूष्ट हंडेट एंट 10% मिलेगी आप कोई इतना सेफ इस्पूर आपका रहेंगा इसमें आप चाहूं तो नमबर एड कर सकते हो लेकिन कम मत करना ठीक है इतना आपका सेफ इसकूर तक आप कैसे पहुंचोंगे समझो भाईया अगर आपके 40 कुश्चन में आएंगे बिलकुल मरीगिरी हालत में 28 कुश्चन कर सकते हो हो ठीक मैं बहुत कम बता रहूँ लोगद या बहुत सारे लोग होगे यो 35 35 मारके आएंगे 30 32 इतने 30 की लाईन में रहने बाले ये तो मैंने बहुत कम स्टेंbonन बेदिंग राहएं हें फ्टीन कर सकते हो अगर आप इन सब जोढ़ोगे ना एक सो दस कुश्यन करके आ रहे हो अब दो चीजों पर ध्यान दो जो मैंने आपको पता है सेक्षिनल कट अब आपका क्लियर और आपका सेलेक्शन की रेस में आ जाओगे यह आपका सेफ स्कोर रहेगा इससे आपको कम नहीं लाना है ठीक है इससे चितना ज्यादा आप अब यह चीजें आप कैसे ला पाओगे तो मैं एक बार आपको बता देता हूं परिच्छा अप्लिकेशन पर आपका एक मैस का कोर्स मिल जाएगा जो आपको लाश्ट के अंतिम दिनों में बहुत हेल्प करेगा जिसमें आप अपने मैस का रिपीजन कर सकते हो यहां पर य यूज करके 40% का डिस्काउंट ले सकते हैं इसके अलावा यह तो चलो उनके लिए जिनको मैस की जरूवत है अब जो मैं बताने वाला हूं यह हर किसी को अप्लाई करना है क्या मॉक टेस्ट अभी से आप लोग लगाना स्टार्ट करूं ठीक है पर इच्छा अप्लिकेशन जिससे आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा चलो अब यह वीडियो तो आप लोगों ने देख लिया है अब ऐसे ही और वीडियो के लिए आपको क्या करना है तीन चीज़ें सबसे पहले वीडियो को करना है आपको लाइक और जादा से जादा सेयर और चैनल को करना है आपको सब्स्क्राइब मिलते हैं हम लोग अपने अगले वेडिया में